हम ये पार्ट कवर कर चुके हैं। नाउ सेकंड ऑप्शन हम करेंगे सर business purchased. ठीक है, क्या करेंगे हम? business purchased की एंट्री। तो आ जाइए business purchased. हालांकि ये क्वेश्चंस भी business purchased का ही है, लेकिन पहले हम समझ लेते हैं कि sir business purchase, what is the business purchase. When issue debenture, business purchase. हालांकि बहुत सारे स्टूडेंट इसको रिलेट करते हैं इशू ऑफ शेयर्स के अंदर भी ये एग्जैक्ट टॉपिक है, बस फर्क इतना है वहां पे डिस्काउंट वाला पॉइंट नहीं होता और यहाँ पे डिस्काउंट वाला पॉइंट भी आ रहा है, और बस शेयर्स की जगह पे डिबेंचर और डिबेंचर की जगह पे शेयर्स, ये कॉन्सेप्ट रह जाता है। लेकिन मैं दोनों में ही करा रहा हूँ, पहले भी बताया था अब भी बता रहा हूँ। चलो एक एग्जाम्पल मान लेते हैं। चलिए, अरे पर्टिकुलर लिख दिया मैंने, बैलेंस शीट बनाना है मुझे, पुरानी बैलेंस शीट बना लेते हैं। दैट इज ये हमारा लाइबिलिटी और ये हमारा एसेट, लाइबिलिटी और ये हमारा एसेट। चलो एक एग्जांपल में हम समझ लेते हैं। मान लेते हैं हमारे पास फिक्स एसेट्स है दस लाख का, मेरे पास करंट एसेट्स है पंद्रह लाख का, मेरे पास शेयर कैपिटल है आठ लाख का, मेरे पास रिजर्व एंड सरप्लस है चार लाख का, और मेरे पास क्रेडिटर है तीन लाख, ठीक है। नाउ इसका टोटल पंद्रह लाख और इसका टोटल भी पंद्रह लाख। और ये है, मान लेते हैं पी क्यू आर लिमिटेड की एक बैलेंस शीट। ना यहाँ पे ध्यान देना कि एक ना एबीसी लिमिटेड है, एबीसी लिमिटेड। अब एबीसी लिमिटेड ने क्या करा है, एबीसी लिमिटेड ने इस पूरी कंपनी को एक्वायर करने का सोचा है। तो जब भी हम पूरी कंपनी को खरीदते हैं तो उसमें हम उस कंपनी के सिर्फ एसेट्स और लाइबिलिटी को खरीदते हैं और कुछ नहीं खरीदते हम। सिर्फ क्या, एसेट्स और लाइबिलिटी दोनों लेना पड़ेगा, एसेट्स भी खरीदोगे और लाइबिलिटी भी। तो सो that यहाँ पे कंपनी के एसेट्स ये हैं और लाइबिलिटी की बात करें तो एक सिंगल लाइबिलिटी है। अब हम कंपनी को जब खरीदेंगे तो डील होगा। डील का मतलब कितने रुपए में सारे एसेट्स लिए जाएंगे। भले ही यहाँ पे आपको एसेट्स जो अमाउंट दिख रहा है वो मैटर नहीं करता, कितने रुपए में इसके एसेट्स खरीदे जाएंगे और कितने रुपए के इसके लाइबिलिटी का पेमेंट होगा और कितने डिबेंचर बदले में दिए जाएंगे। तो ऐसे सिचुएशन में हम हो सकता है कि हम इस कंपनी को एक्स्ट्रा पेमेंट करें, तब तो हमारा डिफरेंस जो भी है वो किससे मैच हो जाएगा, गुडविल से। और ये भी पॉसिबल है कि हम इस कंपनी को कम पेमेंट करें तो फिर कैपिटल रिजर्व होगा। जैसे लेट सपोज पहले एग्जांपल में, एग्जांपल नंबर वन ले रहा हूं मैं, और मैंने कहा कि भाई मैं तुम्हें क्या करूंगा, मैं तुम्हें टेन परसेंट डिबेंचर पेड करूंगा, ठीक है। और सर नंबर कितने पेड करूंगा, टेन परसेंट डिबेंचर। और मैंने कहा कि मैं तुम्हें सपोज दस हजार at the rate hundred each वाले डिबेंचर पेमेंट करूंगा। यानी मैं तुम्हारी कंपनी को एक्वायर कर रहा हूं और एक्वायर करने के साथ साथ मैं तुम्हें क्या दे दूंगा, अपनी कंपनी के डिबेंचर दे दूंगा। और नंबर्स में देखा जाए तो हजार रुपीस में देखा जाए तो दस लाख रुपए का डिबेंचर दूंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इस कंपनी के क्या करने होंगे, सारे एसेट्स वगैरह इस कंपनी के एक्वायर करने होंगे। तो सारे एसेट्स अगर एक्वायर करूंगा तो क्या क्या एसेट्स है कंपनी के पास जो मुझे एक्वायर करना पड़ेगा वो देख लेते हैं। तो सर हमारे पास कंपनी के जो एसेट्स है जो एक्वायर करना पड़ेगा that is, एक तो है फिक्स एसेट्स अकाउंट डेबिट, सारे एसेट्स, और एक क्या है करंट एसेट्स अकाउंट डेबिट। और लाइबिलिटी में क्या लूंगा सर, क्रेडिटर।
तो ये हो गया हमारा दस लाख। अरे ये तो पच्चीस होना था ना, आठ चार बारह तीन, थोड़ा सा ये चलो चेंज कर देते हैं इसको, ठीक है। तो पाँच लाख और नाउ ये थ्री लाख, और बदले में मैंने कहा मैं आपको टेन परसेंट डिबेंचर दूंगा, तो जो हम देंगे उसे हम बोलेंगे परचेज कंसिडरेशन, यानी बदले में जो चीजें मैं देने वाला हूं उसको हम कहेंगे परचेज कंसिडरेशन, परचेज कंसिडरेशन, जिसको मैं पीसी बोल रहा हूं। PC is equal to purchase consideration, ठीक है। तो परचेज कंसिडरेशन लिखेंगे और परचेज कंसिडरेशन सर कितना आएगा, परचेज कंसिडरेशन में हमने दस लाख लिख दिया, जो ये सिचुएशन है। नाउ आप क्या फोकस करोगे इस एंट्री के अंदर, क्या पाओगे कि सर इस एंट्री के अंदर हमारे पास मैच नहीं हो रहा डेबिट क्रेडिट, इसका मतलब क्रेडिट में तो तेरह है और ऊपर पंद्रह है, तो क्रेडिट में फर्क आ रहा है। तो जो फर्क आएगा, अगर क्रेडिट में फर्क आता है तो उसको मैच करोगे आप कैपिटल रिजर्व से, क्योंकि आपने कंपनी को सस्ते वैल्यूएशन पे खरीद लिया, तो दो लाख रुपए कहाँ आ जाएगा सर, कैपिटल रिजर्व में। और ना अगली एंट्री क्या करोगे सर, अगली एंट्री करोगे आप परचेज कंसिडरेशन और to ten percent debenture, ten percent debenture दस लाख, और हमारी कहानी हो जाती है यहाँ खत्म बिजनेस परचेज की। सर अगर केस नंबर टू अगर आप करें, केस नंबर टू कि आप जो ये इशू कर रहे हो डिबेंचर, इस अमाउंट को थोड़ा सा फेरबदल कर दो कि इस अमाउंट को मैं कर दूं सपोज चौदह चौदह हजार, मतलब यहाँ दस हजार था और यहाँ, तो ऐसे सिचुएशन में हमारा क्या होगा सर, ऐसे सिचुएशन में हम क्या करेंगे, एंट्री अगर करने जाएं तो फिक्स एसेट्स खरीदेंगे और करंट एसेट्स खरीदेंगे, और टू में आ जाएगा क्रेडिटर और टू में आ जाएगा हमारा परचेज कंसिडरेशन। तो ये है दस लाख, ये पाँच लाख और ये तीन लाख और ये आ गया चौदह लाख। तो नाउ अब देखोगे डेबिट में फर्क आ रहा है, यानी अब आपने एक्स्ट्रा पेमेंट किया है, तो जो डेबिट में फर्क आ रहा है उसको गुडविल से मैच कर दोगे तो दो लाख रुपए का चौदह और तीन सत्रह और पंद्रह दो सत्रह फर्क आ गया। ये करोगे। अगली एंट्री क्या करोगे sir, PC to टेन परसेंट डिबेंचर चौदह लाख। अब इस पीसी के जगह पे आप वेंडर शब्द का भी इस्तेमाल कर सकते हो हालांकि, लेकिन आगे चल के आपको पीसी ही इस्तेमाल करना पड़ेगा, यहाँ वेंडर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। हर एक बच्चे को ये पॉइंट क्लियर है, तो इससे रिलेटेड हमारे सामने ये क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। कहता है Aarti perfumes limited took assets rupees sixty lakh along with creditor five lakh from Monica Agarbatti limited. Aarti Perfumes Limited issue 9% debenture 100 each at a premium 10% purchase price. Pass necessary journal entry, record the transaction in the books. Monica किसमें? Uh, in the uh, Aarti Perfumes Limited and Monica Agarbatti Limited respectively. अब देखो क्वेश्चंस में मजे की बात कि आपको दोनों में करना है बुक्स में। कहता है कि आपको journal entry record transaction in the books of Aarti perfume limited, यानी आरती बायर भी करे और सेलर भी करे, दोनों से बोला जा रहा है। हालांकि अभी तक हमने सिर्फ खरीदने खरीदना सीखा है, सेलर वाला जो पॉइंट्स होता है ना, एक हमारा चैप्टर है एमलगमेशन, वहां पे सेलर और बायर की दोनों के बुक्स बनाने पड़ते हैं, ठीक है। तो चलिए यहां पे सिंपली एसेट्स ले लेते हैं। पहले हम किसका कर रहे हैं सर? बायर का बुक। आप समझ लीजिए मैं बायर नाम ले रहा हूं क्योंकि इन द बुक्स में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है और बच्चा क्या करेगा, other than cash का फट से करके आगे निकल जाएगा, लेकिन ये तो भूल ही गया भाई दोनों के बुक में करना है, फिर मार्क्स नहीं मिलता ऐसे सिचुएशन में। चलिए बायर, यानी बायर कौन है sir? In the books of Aarti, in the books of Aarti, ठीक है। क्या करेगा ये, इसने एसेट्स खरीदा, एसेट अकाउंट डेबिट, और क्या लिया, लायबिलिटी टू क्रेडिटर। और सर यहां पे देखा जाए तो nine percent debenture at a premium ten percent purchase price का, ठीक है ना, परचेज प्राइस पे टेन परसेंट प्रीमियम है। तो नाउ एसेट्स अकाउंट अगर डेबिट की बात करें तो चाबी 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 एक मिनट देखना, यहाँ पे रखी होगी शायद, ये रही, ये रही।
हम एसेट्स अकाउंट की बात करें तो एसेट्स आएगा हमारा 60 लाख और लाइबिलिटी आने वाला है हमारा दैट इज 5 लाख। और नाउ इसने कहा, ये नहीं कहा नंबर ऑफ डिबेंचर आपको सवाल में बता ही नहीं रहा, तो आप सिंपल बैलेंसिंग फिगर पीसी में डाल दोगे, दैट इज आपका, समझे आप। मेरे वाले एग्जाम्पल में मैंने नंबर बताया था, इस वाले एग्जाम्पल में इन्होंने नंबर नहीं बताया, सिर्फ बोला हम उसे डिबेंचर देंगे। तो भैया आप डिबेंचर जब दोगे तो आपको अब नंबर निकालना पड़ेगा। नंबर निकालोगे तो सर 55 लाख और डिवाइडेड बाय अगर 100 का है तो 110, तो 11,000 डिबेंचर बन गए, सॉरी पचास, पाँच, पचास हजार डिबेंचर बन गए, है ना। तो अब एंट्री करेंगे PC account debit to 10%, कितने परसेंट डिबेंचर है, 9%, 9% debenture to security premium. Sir ये तो आ जाएगा हमारा 55 लाख और ये आ जाएगा 50 लाख और ये आ जाएगा 50,000, 50,000 ही आएगा ना, नहीं 5 लाख आएगा, 5 लाख आएगा ये। ये एंट्री डन जी डन। ये किसने करा, बायर ने। अब in the books of seller देख लेते हैं, यानी in the books of seller कह लो या मोनिका। अब मोनिका क्या करेगी, उसको डिबेंचर मिले और सारे एसेट्स उसने, अब जब एसेट्स कोई भी बेचता है ना तो पता है कहां से बेचता है, एसेट्स कैसे बेचता है बताओ, वो रियलाइजेशन से बेचता है, क्योंकि वो आगे चल के आएगा इसलिए मैंने लिखा नहीं, मैं अभी टेम्परेरी बता रहा हूं, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल आपका जो हमारा अगला चैप्टर, मतलब काफ़ी लास्ट, सबसे लास्ट ही चैप्टर मैं कवर करूंगा, दैट इज एमलगमेशन, ठीक है ना। तो ये पता है क्या करेगा कि अपने सारे एसेट्स लिख लेगा, डेबिट नहीं लिखेगा, ये एसेट्स क्रेडिट करेगा क्योंकि ये बेच रहा है, क्रेडिटर डेबिट करेगा क्योंकि इसके पास से गए, और टू एसेट्स क्रेडिट करेगा क्योंकि इसके पास से एसेट्स चले गए। तो ये 5 लाख और ये 60 लाख।
नाउ अब इसका जो डिफरेंस आएगा उसको किससे लिखेंगे हम? हम रियलाइजेशन से कोट करते हैं इसको। किससे करेंगे सर? रियलाइजेशन। तो कितना आ जाएगा रियलाइजेशन में हमारा? पचपन। बहुत तरीके हैं इसके, लेकिन अभी फिलहाल रियलाइजेशन से लिख रहा हूं, पचपन लाख। और अगली एंट्री में, ठीक है, अब रियलाइजेशन से हो गया। अब इसके पास क्या आ जाएगा सर? डिबेंचर, क्योंकि उसने क्या करा, कंपनी ने इसको डिबेंचर दे दिया। तो जो रियलाइजेशन क्या हो जाएगा इसका, क्रेडिट हो जाएगा, या फिर आप डायरेक्टली यहाँ पे डिबेंचर भी, वैसे तो डिबेंचर डेबिट लिखेगा, ये अपना डिबेंचर डेबिट करेगा। क्यों? क्योंकि इसके लिए डिबेंचर क्या है सर, एसेट्स है, क्योंकि इसने खरीदा है। तो यहाँ पे हाँ, आप रियलाइजेशन की जगह पे उसका नाम लिख सकते हो। आप बोल रहे हो रियलाइजेशन की जगह पे, तो हम आरती भी लिख सकते हैं। डेटर बनाना है ना हमें, आरती, ठीक है, आरती भी लिख सकते हो। तो ये हो गया। इसके बाद आप क्या करोगे सर, आरती को क्रेडिट कर दोगे और डिबेंचर को डेबिट कर दोगे। नाइन परसेंट डिबेंचर आ गए आपके पास, और टू किससे आ गए, आरती से। और यहां प्रीमियम भी है तो प्रीमियम भी डेबिट करोगे। पचपन पचास हुआ, पचास पांच, और ये पचपन रिलीज हो गया, ये हो जाएगा। ठीक है, अगेन मैं कहूंगा इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं ए एस फोर्टीन में, दैट इज एमेलगमेशन चैप्टर में हम डिटेल में पढ़ेंगे। अभी मैंने मोटा मोटा रफली आइडिया दे दिया है, तो अब जब तक आएगा तब तक तो आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे बायर और सेलर के बुक्स ऑफ अकाउंट कैसे बनते हैं। वहां पे लेजर बनाना भी सीखेंगे सेलर का। तो ये पूरा का पूरा हमारा एक जनरल एंट्रीज का होगा। ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक क्लियर?